दोस्तों हिंदू धर्म शास्त्रों में समाय को बहुत ही शक्तिशाली माना गया है वो समाय का पहिया ही है जो मनुष्य को खुशी गम, लाभानी और जीवन मृत्यू से परिचित करवाता है दोस्तों अकसर आपने भी देखा होगा कि समाय का चक्र जब परिवर्तित होता है तो एक राजा को रंग और रंग को राजा बना देता है और ऐसा भी माना जाता है कि समाय के कारण ही मनुष्य के जीवन में कभी खुशी आती है तो कभी दुख भी उन्हें जिलने पड़ती ह लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपके जीवन में शुप समय आने वाला है इसका पहली ही पता कैसे लगाया जा सकता है अगर नहीं तो चलिए दोस्तों आज के इस विडियो में हम आपको उन संकेतों के बारे में बताएंगे जिने जानने के बाद आप भी अपने ज अदलाव का अंदाजा पहले ही लगा सकते हैं जिन संकेतों के बारे में भगवान शिव ने स्वयम बताया है ये संकेत प्रकृति के द्वारा पसुपक्षियों के द्वारा भी मिलते हैं इसलिए आप भी इन संकेतों को अवस्य ही जान ले तो चलिए दोस्तों जान लेते ह उन संकेतों के बारे में जिने भगवान शिव व्यक्ति का अच्छा समय आने से पहले देते हैं। नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चानल में तहे दिल से स्वागत करती हूं। तो दोस्तों आप भी सच में भगवान शिव के सचे भक्त हैं। तो आप इस बीडियो को एक लाइक कर दीजिए। एवं कमेंट में एक बार लिख दीजिए। हर हर महा दे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला संकेक, ब्रहम मुहूरत में चंद्रमा के दर्शन। यदि सोंबार के दिन किसी व्यक्ती की मींद ब्रहम मुहूरत में अचानक ही खुल जाती हैं। और उसे आकाश में चंद्रमा के दर्शन हो जाते हैं। तो इसे शुप संकेत माना गया है। उस व्यक्ती के भक्ती से महादेव भी प्रसन्न है और जल्धी आने वाले समय में उसे कोई अच्छी खबर मिल सकती है चंद्रमा शिव जी के मस्तस पर विराजमान है इसलिए ब्रहम मुहुरत में चंद्रमा के दर्शन होना अत्यन्थी शुब माना जाता है दूसरा संके सफेद नंदी के दर्शन होना यदी सुबा के समय आप किसी कार्य के लिए घर से बाहर जाते हैं और आपको रास्ते में सफेद रंग की नंदी की दर्शन हो जाते हैं तो इसे शिव जी का संकेत माना जाता है शिव जी आप पर बहुत प्रसन्न है क्योंकि नंदी शिव जी के वाहन है और अचानक सफेद नंदी की दर्शन होना ये आपके जीवन में कुछ अच्छा होने के संकेत है तीसरा संकेत नाग देवता के दर्शन भगवान शिव अपने गले में नागों को धारन करते हैं शिव जी को नाग अत्यंत प्रिय है इसलिए आपको यदी सोमवार के दिन नाग देवता के दर्शन होते हैं तो इसे भी आपको शुप संकेत समझना चाहिए शिव जी आपकी पूजा से प्रसन्न है और नाग के दर्शन होना आपकी आर्थिक उन्नती को दर्शाता है जल्व ही आपकी गरीबी का अंत होगा और आप अपने जीवन में बहुत सारा धन प्राप करेंगे चौथा संके एकांत में स्त्री और पुरुष को देखना यदि आप सोमवार के दिन आपको कोई पती पत्मी का जोड़ा किसी एकांत स्थान पर बैठ कर बात करते हुए दिखाई देते हैं तो इसे भी शुप संकेत माना गया है ये स्वयमा पारवती और शिवजी के दर्शन के सम्मान है और आप जिस कारे के लिए घर से बाहर निकले हैं उस कारे में आपको अवस्य ही सफलता प्राप्थ होगी पाच्वा संके भरा हुआ घरा यदि आप किसी काम से बाहर जा रहे हो और आपको रास्ते में पानी से भरा हुआ या फिर दूद से भरा हुआ घरा दिखाई देता है तो यहां अत्यन्त शुब माना गया है ये इस बात की और इशारा करता है कि आप जिस काम के लिए बाहर जा रही है उस काम में आपको अवस्य ही सफलता मिलेगी और आपका रुका हुआ धन अचानक वापस मिल जाएगा तो दोस्तों ये थे वो पाच संकेत यदि सोंबार के दिन किसी व्यक्ती को ये पाच संकेत मिलते हैं तो शिव जी उस व्यक्ती की भक्ती से ज्यादा प्रसन्न है और जल्द ही उसका अच्छा समय आने वाला है दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास शेर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो अब दीजिए हमें इजाजत ताकि हम आप सभी के लिए एक और ऐसी ही अनसुनी और रोचक जानकारी को धून कर ला सके तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए